Subscribe to the Healthyself and also press that bell icon so you will never miss new uploads from Healthyself.
आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे बनाया जाता है इंडो- बेसिल लेमो- फेनुग्रीक हर्बल ड्रिंक। इस ड्रिंक के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि इसको अगर नियमित रूप से पिया जाए तो ये गठिए के दर्द को कम कर देता है और कई मामलों में तो ये पूरी तरह से ठीक भी कर देता है दर्द को। इस पेय की एंटीऑक्सीडेंट एंड एंटी इंफ्लामेटरी असर जोड़ों की दर्द को कम करती है और वज़न कम करने में भी इसमें मदद मिलती है। पाचन क्रिया को भी ये बढ़ाता है और हमारे शरीर के अंदर जो विषाक्त पदार्थ है उसको भी बाहर निकालता है। साथ ही में ये हार्मोन के स्तर को भी संतुलित करता है। तो चलिए जानते हैं कि इस ड्रिंक को बनाने के लिए हमें क्या चीज़ें चाहिए होगी। तो हमें ढाई सौ एम एल पानी, आधा छोटा चम्मच मेथी दाने का पाउडर, एक छोटा चम्मच तुलसी का पाउडर। अगर आप फ्रेश पत्ते यूज़ कर रहे हैं तो पाँच से छः पत्ते यूज़ कर लें, आधा नींबू का रस और एक बड़ा चम्मच शहद। सबसे पहले पानी को उबाल लें। जैसे ही पानी में उबाल आता है, मेथी के दाने का पाउडर उसके अंदर डाल दें। तीन मिनट तक पाउडर को उबलने दें और अभी उसके अंदर तुलसी के पत्ते या पाउडर को डालें और गैस की फ्लेम को बंद कर दें। पैन को तुरंत ही पाँच मिनट के लिए डिश से ढक दें। तब तक एक गिलास में शहद और नींबू का जूस डालकर अच्छी तरह से मिला लें। एक बात का ध्यान रखें कि हमें शहद और नींबू के रस को कभी भी नहीं उबालना है। पाँच मिनट के बाद उबाले हुए ड्रिंक को छलनी से छान लें और शहद और नींबू के मिश्रण में डालें। आपका ड्रिंक पीने के लिए एकदम तैयार है। इसको हमेशा सुबह सात बजे से पहले खाली पेट पिए, जिससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपके बॉडी में कहीं पेन है तो उस जॉइंट की एक्सरसाइज भी ज़रूर करें, जिससे आपको और भी अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपको घुटने का ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो उसके ऊपर मैंने दो वीडियोस बनाए हैं, तो वो आप ज़रूर देखिएगा। उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी रखी है। Thank you for watching.